कानपुर से सागर मध्यप्रदेश को जोडने वाला नैशनल हाइवे 34 जिसने अब तक हमीरपुर जिले के 1200 लोगों की जान ले ली वह ना तो 4 लेन ही है और ना ही इस पर डिवाइडर ही बना है जिस पर अब तक होने वाले हाथसों में 95 प्रतिशत हाथसे आमने सामने हुए है इस हाइवे पर डिवाइडर बने इसकी मांग बीते काफी अरसे से होती चली आई है जिसने अब एक बार फिर तेजी पकड़ ली है और आंदोनन का रूप ले रही है हम यह चाहिए रहे हैं कि जब तक हमारी इस अइनर 34 में डिवाइडर और फोल लाइन नहीं हो जाती हम अपने इस काम को जारी रखेंगे अपनी मांगों को पूरा करने के लिए हम लोग किसी भी हद तक जाएंगे हमीरपुर से होकर गुजरने वाले नैशनल हाइवे 34 पर हाथसे तो रोज होते हैं जिसमें किसी ना किसी की जान भी जाती रहती है लेकिन बीते तीन दिन पहले यहां एक भीशन हाथसा हुआ था जिसमें दस लोगों की मौत हुई थी तो वही हाथसे का शिकार हुए तीन लोग ऐसे थे जो एक ही परिवार के थे इस दिल दहला देने वाले हाथ से ने सभी को जगजोर कर रख दिया है और उसी दिन से युवाओं ने हाइवे पर डिवाइडर बनवाने की मांग शुरू कर दी थी जो अब आंदोनन की शकल लेने लगी है आज सेक्डो युवाओं ने एकत्रित होकर SDM को ग्यापन सौपा है और मांग की है कि नैशनल हाइवे को फॉर लेन करवाते हुए इसमें डिवाइडर बनवाया जाए ये मिशन कोई मेरा नहीं है ना किसी विक्ति विशेश का है ये मिशन कानपूर से लेकर कबरई तक जितने भी रहने वाले इस हाइवे की किरारे रहने वाले वाशिंदे हैं उनस सभी का मिशन है और मैं ये चाहूंगा कि ये मिशन कभी खत्म ना हो और जब तक खत्म ना हो जब तक ये रोड हमलों की जान लेना न बंद करते हैं क्योंकि लगबख हर साल तीन सो से चार सो लोग इस खूनी हाईवे में दुरगटना के सिकार हो रहे हैं जो कि एक हमारी लिए बहुत ही स्तर्म की बात है कि हम इस हाईवे में एक डिवाइडर और एक फोर लेन की मांग क कर रहे हैं और आज से नहीं बहुत पहले 15 मांग कि जा रहिए है यह और सरकार को हमें अपनी बात पहुंचानी है हमें प्रदेश स्तर पर राश्टी स्तर पर अपनी स सबाड़को पहुचाना है कि इस हाईवे को डूगटना रहत किया जा four जैसे हमारे जन्मानस और तरफ चेतरवासी इस हाइवे से रच्षेत रहें और शुकम यात्रा कर पाएं तो नहीं सहेंगे नहीं सहेंगे नहीं सहेंगे नहीं सहेंगे